Ganesh Chaturthi का त्योहार हिंदू कैलेंडर के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। यह त्योहार भगवान गणेश के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। भगवान गणेश को ज्ञान, बुद्धि और समृद्धि के देवता के रूप में पूजा जाता है। Ganesh Chaturthi का त्योहार भारत के कई राज्यों में मनाया जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा यह त्योहार महाराष्ट्र राज्य में मनाया जाता है। महाराष्ट्र में Ganesh Chaturthi का त्योहार बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन लोग अपने घरों में गणेश जी की मूर्ति स्थापित करते हैं और 10 दिनों तक उनकी पूजा अर्चना करते हैं। Ganesh Chaturthi का त्योहार एक महत्वपूर्ण हिंदू त्योहार है। यह त्योहार बुद्धि, ज्ञान और समृद्धि के लिए आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए मनाया जाता है। Ganesh Chaturthi के त्योहार की तिथि हिंदू कैलेंडर के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि होती है। यह तिथि हर साल अलग-अलग होती है। यदि आप घर पर पहली बार गणपति जी की स्थापना कर रहे हैं तो गणेश जी की मूर्ति को खरीदने से पूर्व इन बातों का ध्यान रखें। सूंड की दिशा। गणपति जी की मूर्ति में सूंड की दिशा बाईं ओर होनी चाहिए। यह वाममुखी गणेश जी की मूर्ति होती है, जो घर में सुख, समृद्धि और समृद्धि लाती है। मुकुट। गणपति जी के सिर पर मुकुट होना चाहिए। यह मुकुट गणपति जी की शक्ति और धन के प्रतीक हैं। मोदक। गणपति जी के एक हाथ में मोदक होना चाहिए। ये मोदक गणपति जी को प्रसन्न करने के लिए अर्पित किए जाते हैं। मूर्ति की सामग्री। गणेश जी की मूर्ति आमतौर पर पत्थर, धातु, मिट्टी या प्लास्टर से बनाई जाती है। मूर्ति की सामग्री के आधार पर मूर्ति की कीमत और गुणवत्ता भी निर्धारित होती है। मूर्ति खरीदते समय ये ध्यान रखें कि मूर्ति इको फ्रेंडली होनी चाहिए। मूर्ति की बनावट। गणेश जी की मूर्ति की बनावट अच्छी और बारीक होनी चाहिए। मूर्ति में किसी भी प्रकार की खराबी या कमी नहीं होनी चाहिए। मूर्ति का आकार। गणेश जी की मूर्ति का आकार घर के आकार और स्थान के अनुसार होना चाहिए। बहुत बड़ी या बहुत छोटी मूर्ति खरीदने से बचना चाहिए। मूर्ति की कीमत। गणेश जी की मूर्तियों की कीमत उनकी सामग्री, बनावट और आकार के आधार पर अलग-अलग होती है। बजट के अनुसार मूर्ति खरीदनी चाहिए। मूर्ति की मुद्रा। गणेश जी की मूर्ति में उनकी मुद्रा ध्यान देने योग्य है। गणेश जी की मुद्रा हमेशा शांत और प्रसन्न होती है। मूषक। गणपति जी के मूषक को उनके पैर के नीचे रखना चाहिए। मूषक को गणपति जी का वाहन माना जाता है। ललितासन। गणेश जी की यह मुद्रा सबसे लोकप्रिय मुद्रा है। इस मुद्रा में गणेश जी एक पैर पर खड़े होते हैं और दूसरा पैर घुटने पर मोड़कर बैठे होते हैं। वक्रतुंड। गणेश जी की यह मुद्रा भी बहुत लोकप्रिय है। इस मुद्रा में गणेश जी का एक दांत टूटा होता है और उनके चार हाथ होते हैं। अवघ्नहर्ता। गणेश जी की यह मुद्रा शुभ और मंगलकारी मानी जाती है। इस मुद्रा में गणेश जी अपने हाथों में मोदक, पान, रुद्राक्ष माला और शंख धारण करते हैं। मूर्ति को किसी सभ्य और पवित्र स्थान से खरीदें। मूर्ति खरीदने से पहले उसे अच्छी तरह से देख लें। मूर्ति के साथ कोई भी पूजा सामग्री या अन्य वस्तुएं खरीदना न भूलें।
इन विशेषताओं और प्रकारों के आधार पर आप अपने लिए एक अच्छी और उपयुक्त गणेश जी की मूर्ति खरीद सकते हैं। गणेश जी की मूर्ति को हमेशा लाल कपड़े से ढककर ही घर लाना चाहिए। गणेश जी की मूर्ति को खरीदने के बाद उसे विधिवत रूप से स्थापित करना चाहिए। मूर्ति को स्थापित करने से पहले घर को साफ करना चाहिए और गंगा जल छिड़कना चाहिए। मूर्ति को स्थापित करने के बाद उसे विधिवत रूप से पूजा अर्चना करनी चाहिए। Ganesh Chaturthi 2023 पंचांग के अनुसार गणेश स्थापना की सही मुहूर्त और तिथि। तिथि भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी 19 सितंबर 2023 मंगलवार चतुर्थी तिथि प्रारंभ 18 सितंबर 2023 सोमवार दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट पर चतुर्थी तिथि समाप्त 19 सितंबर 2023 मंगलवार दोपहर एक बजकर तैंतालीस मिनट पर गणेश स्थापना का शुभ मुहूर्त 19 सितंबर 2023 मंगलवार सुबह ग्यारह बजकर एक मिनट से दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट तक है। इस प्रकार Ganesh Chaturthi 2023 का पर्व 19 सितंबर 2023 मंगलवार को मनाया जाएगा। गणेश स्थापना का शुभ मुहूर्त 19 सितंबर 2023 मंगलवार को सुबह 11 बजे से दोपहर जीरो एट बजकर चौंतीस मिनट तक है। गणेश चतुर्थी पर गणेश जी को डेढ़, तीन, पाँच, सात या दस दिनों के लिए घर ला सकते हैं। यह पूरी तरह से आपकी श्रद्धा और सुविधा पर निर्भर करता है। अधिकतर लोग गणेश जी को दस दिनों के लिए घर लाते हैं, क्योंकि गणेश चतुर्थी से लेकर अनंत चतुर्दशी तक दस दिन का समय होता है। अनंत चतुर्दशी के दिन गणेश जी का विसर्जन किया जाता है। यदि आप डेढ़, तीन, पाँच या सात दिनों के लिए गणेश जी को घर लाते हैं तो आपको गणेश जी की स्थापना के दिन ही विसर्जन का मुहूर्त देखना चाहिए। गणेश स्थापना का शुभ मुहूर्त 19 सितंबर 2023 मंगलवार सुबह 11 बजे से दोपहर एक बजकर चौबीस मिनट तक है।